Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। हम डील कर रहे हैं करंट अफेयर्स और कल हमने किया था छत्तीसगढ़ पर बेस्ड सब्जेक्टिव वे सभी समसामयिकी जो हमारे जून के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए इंपॉर्टेंट रही हैं। आज हम उन पर बेस करके एमसीक्यू सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे हम अपनी तैयारी में कहां तक पहुंच पा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए एक खुशखबरी है। Competition Community के द्वारा इस साल जो लोक सेवा आयोग, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग, छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन की, तो राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा जो राज्य लोक सेवा परीक्षा होती है, है ना, उसका जो तीन चरण होते हैं, प्रीलिम्स, Mains और इंटरव्यू, उनके दो चरणों के लिए हम इंटीग्रेटेड क्या लेकर के आ रहे हैं, आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज लेकर के आ रहे हैं। और ये जो टेस्ट सीरीज है ये शुरू होने वाली है आपके 30 जून 2024 से लेकर के। एक लॉन्ग टर्म आप लोगों को क्या देखने मिलेगा, टेस्ट सीरीज यहाँ पर देखने मिलेगा। जो स्टूडेंट शुरुआत में आपका एनरोल कराएंगे उन्हें अप टू 60% तक का क्या मिलेगा, ऑफ भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये आप लोगों के लिए एक लॉन्ग टर्म बैच के रूप में आप लोगों के लिए यहाँ पर क्या किया जा रहा है, इसे लाया जा रहा है, ताकि आप लोग अपने प्रीलिम्स प्लस Mains, जो आपका प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है प्लस जो आपका Mains एग्जामिनेशन होता है, इन दोनों को ही क्या कर सके आप समग्र तरीके से आप एड्रेस कर सकें। इसके लिए आप लोगों के लिए ये टेस्ट सीरीज लाया जा रहा है। कुल मिलाकर इसमें कितने टेस्ट होने हैं, 85 टेस्ट इसमें होने हैं, जिसमें से जो 55 टेस्ट होंगे वो डेडिकेटेड होंगे किसके लिए, प्रीलिम्स के लिए, और वहीं जो 30 टेस्ट होंगे वो डेडिकेटेड होंगे किसके लिए, Mains के लिए। शुरू कब से हो रहा है ये, 30 जून से दोनों ही एक साथ शुरू हो रहे हैं। मतलब अगर आपका एक पर्टिकुलर हम सिलेबस उठाते हैं, छत्तीसगढ़ का इतिहास का एक खंड और भारत के इतिहास का एक खंड, इन दोनों को मिलाकर के पहले आप लोगों को क्या किया जाएगा, एमसीक्यूज दिए जाएंगे ताकि आप अपने प्रीलिम्स की तैयारी को ऑप्टिममली कर सकें। उसके बाद उसी ही टेस्ट में आप लोगों को, उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, सेम सिलेबस का सब्जेक्टिव आंसर्स भी डील करने होंगे। और ये जो इंटीग्रेटेड अप्रोच है, इससे बच्चों का जो टाइम वेस्ट होता है अलग-अलग टेस्ट में, प्रीलिम्स के टेस्ट अलग देते हैं, Mains के टेस्ट अलग देते हैं, और कहीं ना कहीं वो जो इंटीग्रेटेड अप्रोच की तैयारी होते हैं उससे मिस आउट हो जाते हैं। तो उसमें बच्चों को एक सूत्र में बांधने के लिए ये आप लोगों के लिए क्या लाया जा रहा है, टेस्ट सीरीज लाई जा रही है। ये जो टेस्ट सीरीज है ये बाइलिंगुअली होगा, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही होगा। साथ में इसका वेल एक्सप्लेन्ड मॉडल आंसर आप लोगों को दिया जाएगा। बिल्कुल टाइमली इसका क्या होगा, रिजल्ट का डिक्लेरेशन किया जाएगा। और ये जो पूरी टेस्ट सीरीज है ये हमारे पहले से ही चयनित जो आपके क्या है स्टूडेंट्स रहे हैं हमारी संस्थान से, और साथ में हमारे जो एक्सपर्ट फैकल्टीज हैं, उन सभी के मिल करके ये आप लोगों के लिए बनाया जा रहा है ताकि ये बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड रहे और आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप लोगों को 24 आवर्स का एक गेटवे दिया जाएगा डाउट सॉल्विंग का, मतलब आप 24/7 किसी भी टाइम हमसे आपके जो टेस्ट सीरीज रिगार्डिंग होगा उसको डाउट सॉल्व करवा सकते हैं। इसके बाद में हमारा एग्जाम ओरिएंटेड का अप्रोच रहेगा, पूरा कंप्लीट हम क्या कराएंगे आपको सिलेबस का कवरेज कराएंगे हमारे टेस्ट सीरीज के माध्यम से, है ना। तो ये आपका किस रूप में आपको देखने मिल रहा है, इंटीग्रेटेड सिलेबस रहेगा आपका प्रीलिम्स और Mains दोनों के ही टेस्ट का, है ना। और ये आपका क्या होगा, ताकि आप अपने एग्जाम को स्मूथली और स्मार्टली आप अपना अलाइन कर सकें, अपनी तैयारी को ऑप्टिमम लेवल पर ले जा सकें। अलग-अलग टेस्ट के लिए अलग-अलग आप लोगों को भटकना ना पड़े, एक ही आपका पूरा सिलेबस कंप्लीशन में उसके माध्यम से बहुविकल्पीय प्रश्नों को भी आप कैसे सॉल्व कर पाएंगे और सब्जेक्टिव भी उनको ही कैसे डील कर पाएंगे, ये पूरा का पूरा आप लोगों को एक गाइडेंस का क्या मिलेगा आप लोगों को टेस्ट सीरीज के माध्यम से हमारी संस्थान प्रोवाइड करने वाली है। कब से शुरू होने वाला है ये? ये शुरू होने वाला है 30 जून से। और जो शुरुआत के कुछ चुनिंदा छात्र रहेंगे जो एनरोल कराएंगे उन्हें अप टू 60% तक का क्या मिलेगा, इसमें छूट भी मिलेगी, डिस्काउंट भी दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी हो रहने वाला है, है ना। अगर इसके लिए आप लोगों को अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारे Competition Community के जितने भी आपके सेंटर्स हैं, यानी कि बिलासपुर, बिलासपुर में दो सेंटर्स मंगला और गांधी चौक, फिर रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, सभी जगह आप लोग वॉक इन करके भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। आप हमें कॉल करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, मेल करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, टेलीग्राम अगर हमारे आप चैनल में ज्वाइन होकर के वहां से भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और जल्द से जल्द इसको एनरोल कर सकते हैं। आइए, आज का जो हमारा सेशन होने वाला है वो होने वाला है एमसीक्यू सेशन, जो कि हमने कल हमारा जो छत्तीसगढ़ पढ़ा था एमसीक्यूज उस पे ही बेस्ड होने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे पास में होने वाला है, which amongst the following team won the first season of Chhattisgarh Cricket Premier League? Very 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 important. Chhattisgarh Cricket Premier League के पहले संस्करण का विजेता कौन रहा है? Raipur Rhinos, Bilaspur Bulls, Raipur Rhinos, Bilaspur Bulls, Raigarh Lions या फिर राजनांदगांव पैंथर्स। ये आप लोगों को बताना है। रायपुर बुल्स, माफ कीजिएगा, Raipur Rhinos, Raipur Rhinos, Bilaspur Bulls, Bastar Bisons या फिर बस्तर बाइसन्स या फिर रायगढ़ लॉयंस, राजनांदगांव पैंथर्स। तो सीसीपीएल जो वर्तमान में आपके छत्तीसगढ़ में खेला गया था आईपीएल की तर्ज पर, उसका ओवरऑल चैंपियन कौन बना है? तो यहां पर इसका आंसर हो जाएगा option number A, Raipur Rhinos ने बिलासपुर बुल्स को हरा करके क्या किया है, छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग का पहला संस्करण जीत लिया है। दूसरा हम देखते हैं, which amongst the following district did not participate in the first season of Chhattisgarh Cricket Premier League? मतलब छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग में इनमें से कौन सा ऐसा जिला है जिसने अपनी टीम नहीं पार्टिसिपेट कराई थी? ये आप लोगों को जवाब देना है। A Raipur, B Bilaspur, C Durg या फिर D Rajnandgaon. A Raipur, B Bilaspur, C Durg या फिर डी राजनांदगांव। कौन सा वो जिला रहा है जिसकी टीम ने प्रतिस्पर्धा में हिस्सा नहीं लिया था? तो हमें पता है रायपुर राइनोज नाम से टीम थी जिसने क्या किया है, पहला संस्करण जीत लिया है। बिलासपुर बुल्स जिसमें हमारे स्टार खिलाड़ी शशांक सिंह क्या रहे हैं, कैप्टन रहे हैं। राजनांदगांव पैंथर्स नाम की टीम रही है और हमारे पास में Raigarh Lions, Raigarh Lions, Bastar Bulls और सरगुजा, सरगुजा टाइगर्स। ये वो छह टीम्स रही हैं जिन्होंने क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था। तो किसने नहीं किया था? तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा आंसर, यानी कि दुर्ग की टीम ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। अब अगला जो हमारा सवाल है, एक विहंग दृष्टि क्या है? व्हाट इज एक विहंग दृष्टि? It is a collection of Hindi poems, it is a collection of Chhattisgarh poems, it is a collection of Hindi stories या फिर it is a collection of Chhattisgarh stories. यह हिंदी कविताओं का संग्रह है, छत्तीसगढ़ी कविताओं का संग्रह है, हिंदी कहानियों का संग्रह है या छत्तीसगढ़ी कहानियों का संग्रह है। एक विहंग दृष्टि जो रामेश्वर शर्मा, रामेश्वर शर्मा द्वारा इसका संकलन किया गया है, जिसका विमोचन किया गया है वर्तमान में। तो ये क्या है आप लोगों को बताना है। क्या ये हिंदी में काव्यों का क्या है संग्रह है, क्या ये छत्तीसगढ़ी काव्यों का संग्रह है, क्या ये हिंदी की कहानियों का संग्रह है या फिर ये छत्तीसगढ़ की कहानियों का संग्रह है? एक विहंग दृष्टि।
तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा answer. It is a collection of Chhattisgarhi poems, यानी कि छत्तीसगढ़ी काव्यों का क्या है, ये एक संग्रह है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, कौन सा राज्य 19वीं युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप का ओवरऑल चैंपियन बना है? कौन सा राज्य 19वीं युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो कि कहां आयोजित कराई गई थी? ठीक है, ये भी क्वेश्चन है, आगे देखते हैं। तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़, जो नौ उन्नीसवीं एथलेटिक्स चैंपियनशिप का ओवरऑल चैंपियन कौन बना है? Option A Tamil Nadu, B Kerala, C Andhra Pradesh या फिर डी छत्तीसगढ़। तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़। तो यहां से आपके लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु क्या हो गया है, ओवरऑल चैंपियन बन गया है, जो 19वां यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप आयोजित कराया गया था उसका। ठीक है, अगला देखते हैं, where was the nineteenth national youth championship organised? 19वीं राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहां आयोजित कराई गई थी? Option A Bhubaneswar Orissa, option B Chandigarh, option C Jagdalpur, माफ कीजिएगा जबलपुर मध्य प्रदेश, या फिर ऑप्शन डी बिलासपुर छत्तीसगढ़। 19वीं राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहां आयोजित कराई गई थी? A Bhubaneswar, B Chandigarh, C Jabalpur या फिर D Bilaspur. B R Yadav stadium में इसका आयोजन कराया गया, जो कहां है? बहतराई में। और ये कहां है बहतराई? ये है आपके बिलासपुर जिले में। ये कहां पर है आपका? बिलासपुर में। तो आपका आंसर हो जाएगा क्या? Option number D, Bilaspur Chhattisgarh में 19वीं एथलेटिक्स चैंपियनशिप का क्या कराया गया? आयोजन कराया गया। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा एथलीट 19वीं राष्ट्रीय एथलेटिक्स चैंपियनशिप में अपने प्रदर्शन के कारण विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए योग्य हो गया है या फिर क्वालिफाई कर गया है? Who amongst the following athletes has been qualified for World Athletics Championship because of his her performance in the 19th Youth Athletics Championship? Option A है हमारे Kiran Kumar from Kerala, option B है Neeru Pathak from Delhi, option C है Navneet Kaur from Punjab, option D है नीलम चौधरी जो कि है राजस्थान से।
केरल के किरण कुमार, दिल्ली से नीरू पाठक, पंजाब की नवनीत कौर या फिर राजस्थान की नीलम चौधरी, इनमें से कौन वो खिलाड़ी हैं जिन्हें अपने प्रदर्शन के कारण विश्व एथलेटिक्स प्रतिस्पर्धा के लिए क्या कर लिया गया है, चयनित कर लिया गया है? किरण कुमार, नीरू पाठक, नवनीत कौर या फिर नीलम चौधरी। यहां आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली की नीरू पाठक ने 400 मीटर और 200 मीटर दौड़ में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है और इसके साथ साथ ये विश्व एथलेटिक्स प्रतिस्पर्धा के लिए भी चयनित हो गई हैं। वहीं जो आपके केरल के किरण कुमार हैं, इन्होंने क्या किया है, 110 मीटर बाधा दौड़ या फिर हर्डल रेस में क्या बनाया है, नेशनल रिकॉर्ड बनाया है नीरू पाठक ने 400 मीटर और 200 मीटर दौड़ में, रेस में क्या बनाया है, नेशनल इन्होंने आपका रिकॉर्ड बनाया है। आगे चलते हैं। Who amongst the following has been honored with state level Shiksha Samman due to her contribution in the field of empowerment of education? मतलब निम्नलिखित में से किसे शिक्षा में सशक्तिकरण के क्षेत्र में उनके योगदान के कारण राज्य स्तरीय शिक्षा सम्मान से सम्मानित किया गया है? Option number A doctor Kritika Sharma, option number B Tripti Pandey, option number C doctor Shipra Beg, option number D doctor Sakshi Tiwari. Kritika Sharma, Tripti Pandey, Shipra Beg, Sakshi Tiwari. राज्य स्तरीय शिक्षा सम्मान, कृतिका शर्मा, तृप्ति पांडे, शिप्रा बेग, साक्षी तिवारी। तो ये हो जाएंगी आपके लिए option number C Shipra Beg. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल है हमारे पास में, छत्तीसगढ़ का कौन सा गायक यूट्यूब से गोल्डन प्ले बटन पाने वाला राज्य का पहला गायक बन गया है? Which singer of Chhattisgarh became the first to receive golden play button from YouTube? Option A Nitin Dubey, option B Anuj Sharma, option option C Mamta Chandrakar या फिर option D Anupama Bhagwat. Nitin Dubey, Anuj Sharma, Mamta Chandrakar, Anupama Bhagwat.
यूट्यूब से गोल्डन प्ले बटन पाने वाले पहले छत्तीसगढ़ के सिंगर कौन बन गए हैं? नितिन दुबे, अनुज शर्मा, ममता चंद्राकर, अनुपमा भागवत। तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर। नितिन दुबे वो सिंगर हैं जिन्हें 10 लाख सब्सक्राइबर होने के कारण यूट्यूब ने क्या दिया है? गोल्डन प्ले बटन से नवाजा है। Who amongst the following is state election commissioner of Chhattisgarh? राज्य चुनाव आयुक्त कौन है? आप फोकस करेंगे इस पर, आयुक्त पर। रीना बाबा साहब कंगाले, पी एस ध्रुव, के आर सिंह या फिर अजय सिंह। राज्य चुनाव आयुक्त, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर किन्हें नियुक्त किया गया है? रीना बाबा साहब कंगाले, पी एस ध्रुव, के आर सिंह या फिर अजय सिंह। तो ये आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन नंबर ए में रीना बाबा साहब कंगाले को दिया गया है, क्योंकि ये आपके राज्य की क्या है, राज्य की मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी है। ये क्या है? ये मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हैं। पीएस ध्रुव और के आर सिंह क्या है? संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। ये है आपके संयुक्त, जॉइंट है ना। और जो अजय सिंह है, आपका आंसर हो जाएंगे option number D, Ajay Singh. इन्हें क्या बनाया गया है? राज्य के मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है, राज्य चुनाव आयुक्त। और इन्हें ही जिम्मेदारी दी जाएगी अब किसकी? जो आपके राज्य में इस साल क्या होने हैं, नगरीय निकायों के चुनाव होने हैं, उनके परिसीमन से लेकर के उनके आपका चुनाव में जो रोल होता है इलेक्टोरल, मतदाता सूची से संबंध और साथ में चुनाव कराने से संबंध, सभी आपका क्या दिया जाएगा, डायरेक्शन, सुपरिटेंडेंस का जिम्मेदारी दिया जाएगा। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। देवर बीजा मंदिर किस देवता या देवी को समर्पित है? Devar Bija temple is dedicated to which amongst the following goddess और god? Lord Shiva, goddess Parvati, Lord Vishnu या फिर गॉडेस सीता। भगवान शिव, देवी पार्वती, भगवान विष्णु या फिर देवी सीता, इनमें से किसे डेडिकेटेड है देवर बीजा मंदिर? भगवान शिव, देवी पार्वती, भाग, भगवान विष्णु या फिर देवी सीता।
तो जो आपका देवर बीजा मंदिर है ये आप लोगों को डेडिकेटेड हो जाएगा किनके लिए? Option number D, goddess Sita, यानी कि देवी सीता को समर्पित ये मंदिर है। कौन सा? देवर बीजा मंदिर। अगला सवाल देखते हैं, देवर बीजा मंदिर कहाँ स्थित है? Where is Devar Bija temple located? Janjgir Champa, Bemetara, Akaltara, Ramanujganj. Janjgir Champa, Bemetara, Akaltara, Ramanujganj. कहाँ स्थित है आ, माता सीता को समर्पित ये देवर बीजा मंदिर, जिसके बारे में ये बोला जाता है कि इसे केवल छह दिनों में ही पूर्ण कर लिया गया था। नागर शैली का एक बेहतरीन उदाहरण है और ये आपके राज्य के किस जिले में स्थापित है ये आप लोगों को बताना है। बारहवीं शताब्दी का नागर शैली का एक उदाहरण है ये मंदिर, जिसे कलचुरी राजाओं ने बनवाया था और ऐसा मान्यता है यहाँ पर कि भगवान राम, लक्ष्मण और सीता माता अपने वनवास के दौरान इस स्थान पर पहुंचे थे, जिसे मार्क करने के लिए कलचुरी राजाओं ने यहाँ पर छह रातों में ही छह रातों में ही इस मंदिर का क्या हो गया था, निर्माण करा दिया गया था। कहाँ है ये? जांजगीर चांपा, बेमेतरा, अकलतरा, रामानुजगंज। तो ये है आप लोगों के लिए option number B, Bemetara. Option number B Bemetara में है स्थापित देवर बीजा मंदिर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which amongst the following statement is incorrect? निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गलत कथन आप लोगों को चूज करना है। Option A, blue mormon is a species of geckos found in Bhoramdev wildlife sanctuary. Blue mormon Bhoramdev वन्य जीव अभ्यारण्य में पाए जाने वाली गेकोज यानी कि छिपकली, छिपकली की एक प्रजाति है, गेकोस की क्या है, एक प्रजाति है। Option B, blue mormon is second largest in size in India of its species. मतलब ब्लू मॉर्मोन अपने प्रजाति में पाए जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी जीव है। Option number C, Bhoramdev wildlife sanctuary was notified in the year 2001। Bhoramdev वन्य जीव अभ्यारण्य को 2001 में अधिसूचित किया गया था। और option number D, orange oak leaf is national butterfly of India. आप लोगों को इसमें से गलत कथन चूज करना है, मतलब which of the following statement is incorrect, ये आप लोगों को बताना है।
ब्लू मॉर्मोन भोरमदेव वन्य जीव अभ्यारण्य में पाए जाने वाली एक छिपकली की प्रजाति है। ब्लू मॉर्मोन अपनी प्रजाति में भारत में आकार में दूसरा सबसे बड़ा है। भोरमदेव वन्य वन्य जीव अभ्यारण्य को वर्ष 2001 में अधिसूचित किया गया था। ऑरेंज ओक लीफ भारत की राष्ट्रीय तितली है। नवंबर 2021 में इस ऑरेंज ओक लीफ को भारत की राष्ट्रीय तितली घोषित किया गया था। भोरमदेव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो आपका छत्तीसगढ़ का नवीनतम क्या है, वन्य जीव अभ्यारण्य है, उसे 2001 में क्या किया था, अधिसूचित किया गया था। तो ये दोनों ही बिल्कुल सही हो जाएंगे। Option number C, blue mormon is second largest in size in India of its species, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो ब्लू मॉर्मोन है ये गेको नहीं है, इट इज अ बटरफ्लाई। ये क्या है आपका, एक तितली है। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारे लिए आंसर। लेकिन ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक्चुअली में क्या, गलत स्टेटमेंट। और क्योंकि हमें क्या चूज करना था, गलत स्टेटमेंट ही चूज करना था, इसलिए हमारे पास में ऑप्शन हो जाएगा हमारा क्या, option number A, blue mormon is a species of geckos found in Bhoramdev wildlife sanctuary. आगे चलते हैं। Match the following wildlife sanctuaries of Chhattisgarh with the year of their establishment. मतलब छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित अभ्यारण्यों को उनकी स्थापना के वर्ष से मिलान कीजिए। ऑप्शन नंबर एक तरफ आप लोगों को सेंचुरी दिया हुआ है, दूसरे तरफ उसके स्थापना का वर्ष दिया हुआ है। आप लोगों को क्या करना है, मैच द फॉलोइंग करना है। सीता नदी, भोरमदेव, पामेड़ और अचानक मार, 2001, 1983, 1975 और 1974। ये आप लोगों को क्या करना है, मैच द फॉलोइंग करना है। और आप लोगों के लिए यहाँ पर ऑप्शंस हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ए, बी, सी और डी, है ना।
ये हो जाएगा आप लोगों के पास में ऑप्शन। तो सीता नदी जो है वो हमारे छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीनतम क्या है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, 1974 में बनाई गई थी। अचानक मार्ग को 1975 में बनाया गया था। पामेड़ जो है, भोरमदेव जो है वो आपका सबसे नवीनतम है 2001 में, और पामेड़ को बनाया गया था 1983 में अधिसूचित किया गया था। तो यहाँ से आप लोगों के लिए ऑप्शन हो जाएगा ए का डी, ए का डी, फिर बी का ए, सी का बी और डी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ से हो जाएगा आप लोगों के लिए सही। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number 14, in which of the following areas of Chhattisgarh twin tunnel is being built? Chhattisgarh में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पहली जुड़वा सुरंग बनाई जा रही है? छत्तीसगढ़ में भारत माला प्रोजेक्ट के अंडर में पहली क्या बनाई जा रही है? ट्विन टनल बनाई जा रही है, जो कि लगभग 2.8 किलोमीटर लंबी होगी। आप लोगों को बताना है ये किस क्षेत्र में बनाई जा रही है। ऑप्शन ए केशकाल घाटी, ऑप्शन बी कुरसेल घाटी, ऑप्शन सी लोरो घाटी या फिर ऑप्शन डी चिल्फी घाटी। इनमें से कौन सा वो जगह है जहां पर आप लोगों का ट्विन टनल बनाया जा रहा है, छत्तीसगढ़ का पहला ट्विन टनल? केशकाल घाटी, कुरसेल घाटी, लोरो घाटी या फिर चिल्फी घाटी। केशकाल घाटी, कुरसेल घाटी, लोरो घाटी या फिर चिल्फी घाटी। ये जो केशकाल घाटी है इसे बस्तर का प्रवेश द्वार कहा जाता है, बस्तर का प्रवेश द्वार यानी कि गेटवे टू बस्तर। कुरसेल घाटी जो है ये सागौन का द्वीप है। लोरो घाटी जो है इसे फूलों की घाटी कहा जाता है।
केशकाल घाटी, कुरसेल घाटी, लोरो घाटी या फिर चिल्फी घाटी। तो ये जो आपका ट्विन टनल है ये आपके ऑप्शन नंबर ए केशकाल में क्या किया जा रहा है, बनाया जा रहा है। भारत माला प्रोजेक्ट के तहत में जो रायपुर को विशाखापट्टनम से क्या किया जा रहा है, कनेक्ट किया जा रहा है, उस प्रोजेक्ट के तहत केशकाल घाटी में क्या बनाया जा रहा है, ट्विन टनल बनाया जा रहा है, जो छत्तीसगढ़ का पहला क्या होने वाला है, ट्विन टनल होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, where is the world's most ancient theatre located? विश्व का प्राचीनतम रंगमंच या फिर नाट्यशाला, रंगमंच या फिर नाट्यशाला कहाँ स्थित है? Option A Khajuraho Madhya Pradesh, option B Bhimbetka Madhya Pradesh, option C Ramgarh Chhattisgarh या फिर ऑप्शन डी काबरा पहाड़ छत्तीसगढ़। खजुराहो मध्य प्रदेश, भीमबेटका मध्य प्रदेश, रामगढ़ छत्तीसगढ़ या फिर काबरा पहाड़ छत्तीसगढ़। कहां पर स्थित है ये छत्तीसगढ़ का या फिर माफ कीजिएगा विश्व का प्राचीनतम रंगमंच, oldest theatre of the world, most ancient theatre. तो यहां से आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रामगढ़। रामगढ़ की पहाड़ी जो है उदयपुर, उदयपुर विकासखंड सरगुजा जिले में स्थित है और यही रामगढ़ की पहाड़ी है जहां पर आप लोगों को क्या देखने मिलता है, विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला देखने मिलती है। सीता बेंगरा, लक्ष्मण बेंगरा नामक आपको गुफाएं देखने मिलती हैं, जहां पर मौर्यकालीन लिपि में लिखे हुए आपको क्या मिलते हैं, एक प्रेम गाथा मिलती है। देवदास और देवदास और आ, माफ कीजिएगा देवदत्त और सूतनुका की प्रेम गाथा वहां पर आप लोगों को देखने को मिलती है। यहां पर खत्म होता है हमारा chhattisgarh current affairs पर बेस्ड क्या एमसीक्यू। कल हम आप सभी के सामने फिर से उपस्थित होंगे, क्या लेकर के, राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी लेकर के। तब तक के लिए आप हमारे वीडियोस को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अपनी करंट अफेयर्स की जर्नी में एक्सेल करेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।